तो हेलो एंड वोट्सप गाईज आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में तो आज हम कराने जा रहे हैं टीम ओसी वासेश टीम विजिनरी गाईज तो देखते हैं कौन किसको हराएगा इस मैच को जल्दी से शुरू करते हैं लेट्स गो तो एजे स्टाइल्स और सेट रॉलेंज एक दूसरे को पिटने के लिए थें तयार और ये बढ़ता हुआ एक पोर आम और पीछे से डिस्टेक्शन भी आ गया और सेट रॉलेंज क्रॉस रोस लगाने के लिए भी चले गए है बूम तो पहला मैच अपना हार चुके थे ये बूम स्पिंग बोल्ड स्टॉम और ये बचा लिए ये स्टाइल्स भी खतर नाक है टीम ओसी के प्लेयर टीम ओसी जब भी आती है तो किसी ना किसी को तो हरा के जाती ही जाती है लेकिन आज देखते हैं क्या हरा पाएगी विजनरी गाइस को नाका मोरा उधर पिट रह है फिलाल के लिए सेथ रॉल्लेंस नैं पंच दे दिया है और के नाका मोरा नहीं पिट रहे थे काल एंडरिशन पिट रहे थे काल एंडरिशन स्टैंड भी हो गया है ओर बूम और ये पहले किक पूम पहले किक भी लग गई है और अब मेरे ख़याल से डी-डी-टी- के reverse कर दिया है reverse कर दिया है ठीक है टैग देनी चाहिए दोनों में से टैग दे दो दोलों में से कोई तो टैग दे दो टैग नहीं दे रहे है पता रहे हैं पता नहीं क्यूं Purdue है फिलाल के लिए लिए बूम एक Cross Face Normal Submission लगा दिया था जगिन ठीक हैं बatista आ लेकिन कुछ नहीं करा बटीस्ता ने और ये सूपलेक्स स्मॉल पैकेज डाइवर भी लगा दिया है यसे सूपलेक्स भी बोग सकते हैं लेकिन और स्टील चेयर मैं बता दू ये नो डिस्कौलिफिकेशन मैच है सभी को मैंने फिनिशर दिये थे दो-दो लेकिन किसी ने अभी तक लगाया नहीं है बस सेट रॉलिन से लगाया था और अब बटीस्ता को टैक मिल गई है बटीस्ता आए है बटीस्ता बॉम लगाएंगे लेकिन एक फोर आम कनेक्ट हो गया है उसके बाद मेरे ख्याल से रुकना नहीं चाहिए था स्टाइल्स क्लैश लगा दिनी चाहिए थी एजे को लेकिन एजे नहीं लगाई यह स्टाइल्स क्लैश और ठीक है घसीट के लिए जा रहे बटीस्ता बटीस्ता क्या करने वाले हो बटीस्ता का प्लैन है बॉम एक क्लोज लाइन और उठा के एक और close line पिशली बाद Seth Rollins की टीम शील्ड से अपना बदला नहीं ले पाई थी क्योंकि आदेना कैसे नमबर वन कंटेंडर शिप की रेस दीन ने बाहर किया था Seth Rollins को और ये बूम स्टाइल्स क्लैश आती भी और अभी पिन फॉल नहीं होगी एक और स्टाइल्स क्लैश ने कर नहीं है इस बार रिवास कर दिये बटीस्ता ने हाँ तो मैं ये कह रहा था कि Seth Rollins का बदला अभी भी पूरा हुआ नहीं है डीन एम्रोस से और रेफरी उधर गिर चुके हैं रेफरी अबधी में काउंट करने वाले हैं और ड्रे डाले हैं और बटीस्ता बाहर हो जाएंगे इसके बाद मुझे पता था ठीक है डबल लेग ड्रॉप दोनों नहीं लगाई लेकिन किसी की भी लगी नहीं लेग ड्रॉप किसी की नहीं लगी और ये बूम हाट डेमेज करते हुए टैग क्यों नहीं दे रहे इस टैल साज कमान अपने उपर ही कहा है कि आज मैं टैग नहीं दूँगा और ये नो डिस्कॉलिफिकेशन मैच में एक लो बलो आती भी और वन ओके ठीक है वन में ही काम होगे है वैसे बच गए हैं और अब टैग आती भी चलो फाइनली फाइनली लूग को टैग में लिए लूग गयलास फिलाल के लिए बूम एक क्रॉस रोट पढ़ेगा रेफरी हज़ा भी सेवन वन में ही ठीक है सेव होगे है काल एंडर्सन ने बचा लिया है काल एंडर्सन ने बचा तो लिया लेकिन एक और क्रॉस रोट पढ़ेगा है नहीं नहीं मूव थीफ का यूज कर रहा है लेकिन नहीं मूव थीफ भी बरबाद हो गया है आज चैट रॉलिंस की साथ नहीं दे रही है उनकी किस्मत फिलार के लिए बूम एजे स्टाइल सी इतनी देश से लड़ रहे थे क्योंकि उनने शाय सोचा था कि आज अकेले सबको बाहर करूँगा नेकिन नहीं फिर उनने कुछ और सोचा और कहा कि चलो टैग दे ही देता हूँ पटिस्ता को बाहर करने के बाद टैग दे दी और गैलाउस आ चुके है गैलाउस अपना पावर बॉम और ये बूम गोल गोल गुमा के पावर बॉम दे दिया है और अब पिन फॉल करेंगे रेफरी वन लेकिन भी में ही करेंगे पिन फॉल क्योंकि पिट गए थे रेफरी भी और शिंस के नाकामुरा और सेट रॉलेंस अपनी टीम की कमान समझा लेंगे क्योंकि ये मैच बन चुका है टू अन थ्री हैंडी कैप मैच फिलार के लिए ये नीचे चले गए है और नाकामुरा पिटने वाले है नाकामुरा बचके अरे नाकामुरा बचके बोला था अरे बचके अब तो रिवास कर और ये बूम सेट पे भी धिहान था एजे का एजे स्टाइल साज क्या आप बढ़िया लड़ रहे हैं क्योंकि वन और मैं ये बता दू एजे क्यों अच्छा लड़ रहे हैं क्योंकि ये भी बने थे नंबर वन कांटेंडर लेकिन हार गए थे उस मैच में तो ब्रॉली जीत गए थे तो सभी को अपना अपना दुख है लेकिन बूम मैच में अच्छा प्रजर्शन करोगे तो आज जीत जाओगे और अपना आपको मोटिवेट कर दोगे मोटिवेशन बहुत जरूरी है और ओके काल एंडरसन पिटने वाले हैं फिर से काल एंडरसन पिट टैग पढ़ने वाली है यak टैग टीम मूव ओभी देखने को मिलेगा और ये बूम और पढ़ गया है टैग टीम मूव भी अब एक किंग शाषा के लिए जाने वाले थे लेकिन नहीं किंग शाषा नहीं लगाई और बूम हरे बज़ गए काल इंडरसन, किंग शाशा कैसे नहीं लगी है, अपर काट आता हुआ बिग बूट के बाद नाकामुरा किंग शाशा लगाने वाले थे, टैग टीम मूफ के बाद लेकिन नहीं लगा, और बूम एक और रिवर्सल नाकामुरा को जल्दी, ओक्र टैग दे दी है, नाकामुरा ने इतनी जल्दी क्यों टैग दे दी, वैसे भी सेट रॉलिस बहुत पिटे हुए है, ठीक है, गसीट के ले जाओ, गसीट के ले जाओ, और ठीक है, कोई फाइदा नहीं हुआ, फिर से टैग मिले गी अब एक बार ओल लूक अंदर आते वे, और ये एक स्लिंग ब्लेड अंदर आते के साथ ही पढ़ गया है, टीम OC, लेकिन अभी भी कंट्रोल में देख रही है, क्योंकि विजनरी गाइस की एक प्लेयर बाहर हो चुके है, विजनरी गाइस की एक प्लेयर का टाटा हो चुका है, विलाल के लिए, टैग देनी चाहिए या नहीं से ट्रोलेंस को अभी मुझे पता नहीं क्योंकि नाकामुरा बिल्कुल फिटे ही नहीं है इसलिए मेरे खिया से टैग नहीं देनी चाहिए, नाकामुरा को किंग शाशा लगाना चाहिए, अरे क्या एक बार और बूम अब स्टन्ड करने का इरादा लग रहा है मुझे और ये बूम एक बार स्टन्ड कर दिया है लूक को एक किंग शाशा एलिमिनेट हो जाएंगे लूक, लेकिन कर क्या रहे है, बूम ठीक है और अब एक बूम बैंग ठीक है मेरे ख्यास जल्दी से जल्दी से पिन फॉल नहीं एक किंग शाशा लगनी चाहिए क्योंकि दो दो हैं, और बूम काल इंडरसन बचाने भी आगे थे, काल जल्दी भाग और फसा के पिन फॉल ओके वन, ओक वन में किक उट हो गई, वनना मुझे लगा था, फसा के पिन फॉल कहीं कायम ना हो जाए और नाकामूरा कहीं बहार ना हो जाए नाकामूरा बहार नहीं हुए, लेकिन अब काल इंडरसन एजे स्टाइल्स को माणना थोड़ा मुश्किल में, नो डिस कॉलिफिकेशन मैच है, तो काल एंडरसन कुछ कहा है, कहेंगे भी नहीं, रेफरी वो जाहे जितनी बाहर इंटरप्ट करें मैच में, फिलाल के लिए बूम कॉम्बो मूव आता हुआ, सैतर ओलिंस को फिर से टैग मिलेगी, काल इंडरसन को भी टैग मिलेगी वैसे ये लोग कोई भी समान भी उज़ कर सकते हैं क्योंकि नो डिस्कॉलिफिकेशन मैच है और ये बूम, क्रोस रोड्स दोड के आए काल इंडरसन लेकिन नहीं, दोड के आने का कोई फाइदा हुआ नहीं, वहाँ पे क्रोस रोड्स पढ़ गई है, अब मेरे कहाँ से हेड डैमेज हो गया, एक और क्रोस रोड्स बड़ी तो काम हो जाएगा, और काल इंडरसन बाहर हो जाएंगे, फिलाल के लिए ये उपर, नाका मूरा ने टेबल क्यों भेजी है और बूम, टेबल भेजने का क्या फाइदा आना का मूरा सेट रोलिंस टेबल तोड़ के दिखाऊ ना और ये हेंड डैमेज कर रहे हैं सेट रोलिंस का काल इंडरसन टीम ओसी अच्छा लड़ती है पहले ही बता दूँ टीम ओसी बहुत बढ़िया लड़ती है अगर सेट रोलिंस को टीम को जीतना है तो बहुत अच्छा कुछ करके दिखाना पड़ेगा वन ना एक लेर तो बाहर होई चुके है फिलार के लिए पेडिग्री बूम, पेडिग्री भी आ गई लेकिन काल इंडरसर बाहर नहीं हुए है वन, ओ भाई, ठीक है पेडिग्री आ गई है पेडिग्री के बाद एक क्रोस रोड भी आ जाएगा तो शायद काल बाहर हो जाएगे और टू वी टू वक का ये मुकाबला हो जाएगा बूम, और काल बाहर हो गए है सेट रॉलिंस की मेहनत की वज़े से और अब गैलोस अंदर आते हुए क्योंकि वही लीगल है अब सेट के पास ना फिनिशर बचा है ना सिगनेचर कैसे हराएंगे नाकामूरा तो कुछ करी नहीं रहे है नाकामूरा बस टैग पर टैग दे रहे है किंग शासा लगानी चाहिए नाकामूरा को बड़न सेट रॉलिंस गुस्सा हो जाएंगे और सेट रॉलिंस पनिश्मेंट देंगे नाकामूरा को कमान बटिस्ता बाहर हो गए है बटिस्ता बॉम भी नहीं लगाया था उनोंने सेट रॉलिंस की ये टीम क्या करना चाहती है को समझ आ नहीं रहे नाकामूरा के पास देख रहे हो दो दो फिनिशर है लेकिन लगा ही नहीं रहे और एक नेक ब्रेकर आ गई है लूग गेलोस छोड़ेंगे नहीं टैग हो भाई लूग गेलोस के सामने सामने टैग दे दी क्या कर रहे थे एक किंग शाशा मैंसे तो count नहीं होगी एक reversal भी आ गया है और ये नेक breaker से भी reversal कर दिया है नाका मूरा ने अब हाँ अब उठा के मारो बूम और ये steel chair भी पड़ी no disqualification मैंसे जैसा कि मैंने बताया था लेकिन close line भी आ गई और एक black drop भी पड़ चुकी है ठीक है और अब मेरे ख्याल से उपर ले जाओ उपर लाग जाके लड़ो तो ज़्यादा अच्छा कालेंडर से देखो उदर से जा रहे ठीक है ठाटा कालेंडर से बाहर हो गए और बूम एक next breaker भी पड़ गई है और hand damage करना फिर से चालू ताकत का ने भी उड़ी शॉडी दिखाते हुए बादी दिखा दिए अपनी और अब उपर जाना चाहिए है ठीक है उपर जाओ के उपर आई ही जाएंगे नाकामुरा दोड़ ना मेरे भाई ठीक है नाकामुरा अपने स्टाइल से आए है चल चल के फिलार के लिए से ट्रॉलिंस गए और किंग शाषा जैसा कि मैंने बोला था अचानक से किंग शाषा लगी और ये बात और मेरे ख्याल से इस ट्राइल्स पड़ी किंग शाषा तो बाहर हो जाएंगे किंग शाषा के लिए जानने तो चाहा रहे है और एक और किंग शाषा विजनरी गाईस की जिताने दिया है नाकामुरा ने क्या लड़े है फिलार के लिए मैं इधर खतम होती है अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना सस्क्राइब करना और जानल से जानल लोग को शेयर भी करना तब तक के लिए मैं मिलूँगा आप लोगों से अगले वीडियो में थैंक्स फॉर वाचिंग